हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbgChannel. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे B A B Com B S C C L C third round के बारे में। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपकी ट्वेल्थ क्लास में Supplementary आई है और ट्वेल्थ क्लास में अगर आप Ruk Jana Nahi Yojna के तहत पास की पास हुए हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही फायदेमंद होने वाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप B A B Com B S C में C L C third round में किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। देखिए दोस्तों, अगर आपकी ट्वेल्थ क्लास में Supplementary आई थी और आपका Ruk Jana Nahi Yojna के तहत आपने फॉर्म अप्लाई किया था और Ruk Jana Nahi Yojna का जो रिजल्ट आया उसमें आप पास हो गए हैं, तो दोस्तों आप भी अब अपना एडमिशन ले सकते हैं B B A B Com B S C के C L C third round में। जी हाँ दोस्तों, आप जो आप भी जो छात्र हैं जो Ruk Jana Nahi के और ट्वेल्थ के Supplementary छात्र, वो भी एडमिशन ले सकते हैं। कैसे भी एडमिशन लेना है वो मैं आपको पूरा जो प्रोसेस होता है वो पूरा प्रोसेस आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखोगे तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों हम बात कर लेते हैं C L C third round के बारे में। जी हाँ दोस्तों, किसके बारे में? C L C third round के बारे में बात कर लेते हैं। अगर C L C third round में जो B A B Com B S C में एडमिशन ले रहे हैं ट्वेल्थ क्लास के Supplementary के स्टूडेंट और दोस्तों Ruk Jana Nahi Yojna के स्टूडेंट, उनको क्या क्या करना है कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। देखिए आपको क्या क्या करना होगा, पूरा प्रोसेस समझ लेते हैं। सबसे पहले तो देखिए देखो दोस्तों, पूरा प्रोसेस है हमारा, पूरा प्रोसेस है हमारा। सबसे पहले आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन। जी हाँ दोस्तों, आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। ई प्रवेश की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। रजिस्ट्रेशन दोस्तों कब तक होने वाले हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जो आपके रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस मैं आपको कंप्लीट बता चुका हूँ। नौ अक्टूबर से हमारे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। नौ अक्टूबर से हमारे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और चौदह अक्टूबर तक हमारे रजिस्ट्रेशन चलने वाले हैं। कब तक दोस्तों? चौदह अक्टूबर तक हमारे रजिस्ट्रेशन चलने वाले हैं। अगर दोस्तों आपने Ruk Jana Nahi Yojna के तहत अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करोगे, अगर आप दोस्तों Supplementary आए तो आप रजिस्ट्रेशन नहीं करोगे तो आप एडमिशन नहीं ले पाएंगे। ओके, इसके बाद जो सेकंड नंबर पर जो प्रोसेस होगी वो होती है Choice Filling की। जी हाँ दोस्तों, रजिस्ट्रेशन करने के बाद जैसा कि आपको पता होगा कि Choice Filling करनी होती है। Choice Filling के कैसे करनी है इसका भी कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ। रजिस्ट्रेशन का जो चार्ज रहता है, अगर हम मेल की कैंडिडेट की बात करें तो पाँच सौ पचास रुपये का पे आउट करना होगा। अगर फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो पाँच सौ रुपये का पे आउट करना होगा। Choice Filling की बात करें, Choice Filling का एक भी पेमेंट नहीं रहता, यानी कि जीरो जीरो रहता है। अब दोस्तों अगर आपने रजिस्ट्रेशन भी कर लिया है, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपने Choice Filling भी कर लिया, अब इसके बाद में क्या करना होगा दोस्तों, आपको वेरिफिकेशन कराना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको अपना वेरिफिकेशन कराना होगा। आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज में जाना होगा। आप ऐसा नहीं है कि आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उसी कॉलेज में आपको वेरिफिकेशन कराने जाना है। वेरिफिकेशन कराने के लिए आप गवर्नमेंट कॉलेज में जा सकते हैं। मध्य प्रदेश का भी, मध्य प्रदेश का कोई सा भी गवर्नमेंट कॉलेज हो, उस गवर्नमेंट कॉलेज में जा कर के वहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करा सकते हैं। यानी कि सबसे पहले रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन के बाद Choice Filling, और Choice Filling के बाद जो प्रोसेस होती है वो होती है हमारी वेरिफिकेशन की। यानी कि हमको एडमिशन लेने के लिए किसी भी कॉलेज में, किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में, यानी कि B A B Com B S C में के जो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए हमको तीन प्रोसेस से होकर गुजरना होगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन, नंबर दो पर Choice Filling, नंबर तीन पर वेरिफिकेशन। ओके, वेरिफिकेशन के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। आप रजिस्ट्रेशन करते टाइम पर जो भी डॉक्यूमेंट यूज करते हैं सभी डॉक्यूमेंट को ले जाइए, उसी उन सभी डॉक्यूमेंट से आप अपना वेरिफिकेशन करा सकते हैं। जैसे कि टेंथ क्लास की मार्कशीट हो गई, ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट हो गई, जो नेट वाली मार्कशीट होती है इंटरनेट से निकाली जाती है, उस मार्कशीट को आप ले जाइए। इसके बाद caste certificate, domicile certificate, income certificate, यानी कि आपके पास जो भी सर्टिफिकेट है सारे सर्टिफिकेट ले जाइए। साथ ही आपको अपनी टीसी, और अगर आपने Ruk Jana Nahi Yojna के तहत पास आउट किया है तो उसका क्या होता है, माइग्रेशन होता है, तो माइग्रेशन ले जाना है। और अगर आपने जो एमपी बोर्ड से किया है, किसी स्कूल से किया है, तो उसका टीसी ले जानी है। ओके, तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपको ले जाने हैं और आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। ठीक है, अब वेरिफिकेशन होने के बाद में क्या होगा, आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाती है, मेरिट लिस्ट आएगी, मेरिट लिस्ट 19 तारीख को हमारी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी और मेरिट लिस्ट में आपको एक कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। यानी कि Choice Filling में आप जो भी कॉलेज चॉइस करोगे उस Choice Filling में आपका जो चॉइस की है आपने कॉलेज, उनमें से एक आपको अलॉट कर दिया जाएगा। और उसके बाद आपको अलॉट होने के बाद में आपको अपनी फीस सबमिट करनी है और फीस सबमिट करने के बाद में क्या होगा दोस्तों, आपका एडमिशन क्या हो जाएगा, सक्सेस हो जाएगा। यानी कि आपको कॉलेज जाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, बस आपको एक बार ही कॉलेज जाना होगा। जब आप अपनी Document Verification कराने के लिए आपको एक बार ही कॉलेज जाना है, जब आप रजिस्ट्रेशन और Choice Filling कराते हैं उसी टाइम पर आपको क्या है, Document Verification एक बार ही कॉलेज जाना है। इसके बाद में आपको कभी भी कॉलेज जाने की आवश्यकता नहीं है जब तक आपकी कॉलेज नहीं खुल जाते हैं। ओके, तो ये है पूरा प्रोसेस, आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे कि सभी दोस्तों को इसके बारे में नॉलेज मिल सके। मैंने आपको एडमिशन का प्रोसेस पूरा बता दिया है, यानी कि रजिस्ट्रेशन से लेकर कॉलेज में एडमिशन तक की मैंने पूरी प्रक-, प्रवेश प्रक्रिया है वो कंप्लीट आपको बता दी है। अगर आपको अब भी कोई भी डाउट है तो कमेंट करें, मैं आपके हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। ओके, तो वीडियो को यहीं पर करते समाप्त, मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।